दोस्तों, आज की डेट में हमें मिड रेंज segment में ऐसे फ़ोन मिल जाते हैं जहां पर हम कम प्राइस पे एक फ्लैगशिप फ़ोन का मज़ा ले सकते हैं। हालांकि जो फ्लैगशिप फ़ोन होता है उसकी बात ही कुछ और होती है, बट फिर भी आपको काफ़ी हद तक इस टाइम मिड रेंज में फ्लैगशिप वाला एक्सपीरियंस हो सकता है। चलिए आपको दिखाता हूँ बजट वाला फ्लैगशिप फ़ोन। आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं Poco X2 और Redmi Note 9 Pro Max का। मुझे ये दोनों ही फ़ोन मस्त लगे हैं, बट कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको माइंड में रखने होंगे अगर आप इनमें से कोई भी फ़ोन परचेज़ करने का सोच रहे हैं तो। और फ्लैगशिप वाला एक्सपीरियंस आपको कहाँ होगा ये भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। इतने तक आप मुझे बताओ कमेंट्स में आप इनमें से कौन सा फ़ोन लेना पसंद करोगे अंडर ट्वेंटी थाउजेंड की रेंज में। चलिए स्टार्ट करते हैं कंपैरिजन प्राइस के साथ। देखो इन दोनों की प्राइस में पाँच सौ रुपये का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। Poco X2 आता है सेवनटीन थाउजेंड में six G B RAM sixty four G B storage के साथ, और Redmi Note 9 Pro Max का प्राइस है सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड rupees. यहाँ भी आपको मिलती है six G B RAM sixty four G B storage के साथ। यहाँ पर अच्छी बात यह है कि ट्रिपल स्लॉट आपको मिल जाएगा dual SIM plus S D card लगाने के लिए। ये ऑप्शन आपको Poco X2 में नहीं मिलता। Poco X2 में है हाइब्रिड सिम स्लॉट, या तो लगा सकते हैं आप ड्यूअल सिम या फिर एक सिम एक एस डी कार्ड। प्राइस के बाद हमारा पहला पॉइंट है इन स्मार्टफोन्स की बिल्ड क्वालिटी। देखो यार, बिल्ड क्वालिटी दोनों की काफ़ी सही है। दोनों आते हैं ग्लास बिल्ड क्वालिटी के साथ और दोनों को आपको मिलती है बैक साइड पे गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन। तो बिल्ड क्वालिटी को लेकर आपको दोनों से बिल्कुल भी डिसअपॉइंटमेंट नहीं होने वाली। दोनों ही फ़ोन आपको हाथ में लेकर काफ़ी प्रीमियम लगेंगे। बाकी अगर मैं डिज़ाइन की बात करता हूँ तो डिज़ाइन मुझे पर्सनली बेटर लग रहा है Redmi Note 9 Pro Max का। बाकी दोस्तों डिज़ाइन को लेकर सबकी अपनी चॉइस होती है, आप बताओ आपको किसका डिज़ाइन अच्छा लगा। तो बिल्ड क्वालिटी में दोनों ही विनर हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों कर दो वीडियो को लाइक अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो बरसा दो अपना प्यार। साथ में मैंने इस चैनल पे एक टारगेट रखा है अगस्त तक वन मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने का। मुझे पता है थोड़ा मुश्किल है लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। अगर हम सब साथ मिल जाएं तो हम ये टारगेट ईजिली अचीव कर सकते हैं। तो मुझे इसमें आपका सपोर्ट चाहिए। दिखा दो अपनी ताकत, कर दो वीडियो को शेयर ताकि हम ये टारगेट जल्दी से अचीव कर पाएँ। चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। अब बात करते हैं हम डिस्प्ले के बारे में। देखो यार, स्क्रीन साइज दोनों का सेम है 6.67 इंच का, काफ़ी बड़े हैं ये दोनों स्मार्टफोन्स। यहाँ पर मेन डिफरेंस आप देख सकते हैं, एक तो है इसके पंच होल में, Note 9 Pro Max में सिंगल पंच होल डिस्प्ले, वहीं आपको मिलता है Poco X2 में ड्यूअल पंच होल डिस्प्ले। दूसरा डिफरेंस है यहाँ पर आपको मिलता है डिस्प्ले 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। जब आप खुद ये यूज़ करोगे तब आप खुद ये बात समझ पाओगे। इसको यूज़ करने का आपको बिल्कुल फ्लैगशिप वाला एक्सपीरियंस होगा। इसके अलावा अच्छी बात है Poco X2 का डिस्प्ले आता है H D R ten plus support के साथ, तो एच डी आर कंटेंट भी आप यहाँ पर इंजॉय कर सकते हैं। जो कंट्रास्ट है, कलर्स हैं, वो आपको काफ़ी अच्छे यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगर मैं Redmi Note 9 Pro Max की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको एच डी आर का सपोर्ट नहीं मिल रहा और ना ही यहाँ पर आपको मिलता है हायर रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले। यहाँ पर नॉर्मल डिस्प्ले है सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। इसके अलावा एक और अच्छी बात है Poco X2 के डिस्प्ले की, इसका डिस्प्ले आता है 500 निट्स की ब्राइटनेस के साथ, जो कि Redmi Note 9 Pro Max में है 450 निट्स की ब्राइटनेस। तो अगर आप आउटडोर में इसको यूज़ करोगे तो आपको बहुत ही ब्राइट लगेगा Poco X2 का डिस्प्ले Note 9 Pro Max के कंपैरिजन में। Note 9 Pro Max आपको आउटडोर में यूज़ करने का उतना मज़ा नहीं आने वाला। बाकी जहाँ तक बात है ग्लास प्रोटेक्शन के बारे में, तो दोनों के फ्रंट पे आपको मिल जाएगी गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन। तो डिस्प्ले में तो यार क्लियर विनर है Poco X2। एक तो यहाँ पर ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है, दूसरा HDR का सपोर्ट है, तीसरा 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले है। अब अगर हम बात करते हैं इनकी बैटरी के बारे में, तो जब आप ऑन पेपर देखोगे तो आपको दोनों की बैटरी में ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। Poco X2 की है पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी, साथ में आपको मिलता है twenty seven watt fast charging का support. Redmi Note 9 Pro Max की है five zero two zero M H की बैटरी और यहाँ पर है thirty three watt fast charging का सपोर्ट, जो कि ज़बरदस्त है। मेन डिफरेंस है इनके बैटरी बैकअप में। Redmi Note 9 Pro Max में आपको टॉप क्लास का बैटरी बैकअप मिल जाएगा, कोई भी इससे आपको दिक्कत नहीं आने वाली। चार्जिंग भी इसकी काफ़ी फास्ट है। अगर मैं बात करता हूँ Poco X2 के बारे में, यहाँ पर हमें बैटरी को लेकर अभी फ़िलहाल दिक्कत देखने को मिल रही है। बैटरी ड्रेन यहाँ पर काफ़ी फास्ट हो रही है पहले के कंपैरिजन में। पहले यहाँ पर बैटरी को लेकर इतनी दिक्कत नहीं थी, लेकिन अभी आपको दिक्कत आएगी इसकी बैटरी को लेकर। जब से यहाँ पर एक अपडेट आया था तब से हमें ये दिक्कत देखने को मिल रही है। इसको इम्प्रूवमेंट चाहिए OTA update की मदद से। तो बैटरी को लेकर क्लियर विनर है Redmi Note 9 Pro Max। अब बात करते हैं हम परफॉर्मेंस के बारे में। देखो यार, दोनों की परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी आपको मिलती है। Poco X2 में स्नैपड्रैगन 730G और Redmi Note 9 Pro Max में Snapdragon 720G। Day to day use में आप कोई भी डिफरेंस यहाँ पर फील नहीं कर पाओगे दोनों में। दोनों के GPU में थोड़ा सा डिफरेंस है, GPU थोड़ा सा बेटर है स्नैपड्रैगन 730G का 20G के कंपैरिजन में। लेकिन जब आप इनको यूज़ करना स्टार्ट करोगे तो बिल्कुल भी आपको नोटिसेबल डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा दोनों की परफॉर्मेंस में। दोनों में आपको मिलती है U F S two point one storage, दोनों की ऐप ओपनिंग स्पीड भी ज़बरदस्त है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। गेमिंग भी आप दोनों में अच्छी खासी कर सकते हैं। मेन डिफरेंस है लिक्विड कूलिंग सिस्टम में। आपको Poco X2 में लिक्विड कूलिंग सिस्टम भी मिल रहा है, जो कि आपको Note 9 Pro Max में नहीं मिल रहा। अगर आप लंबे टाइम तक गेमिंग करते हैं और आपका फ़ोन गर्म होता है तो यहाँ पर वो ठंडा भी जल्दी से हो जाएगा, जो कि दिक्कत आएगी आपको Note 9 Pro Max में। हालांकि फ़िलहाल मैंने इस फ़ोन में कोई भी हीटिंग इशू नहीं देखा है, लेकिन लिक्विड कूलिंग सिस्टम यहाँ से मिसिंग है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग होना चाहिए था। दूसरा डिफरेंस आएगा यूज़र इंटरफेस में। दोनों में आपको मिलता है MIUI 11 और दोनों में आपको कस्टमाइजेशन के भर भर के ऑप्शंस मिल जाएंगे। मेन यहाँ फ़र्क आएगा एड्स को लेकर। जो Redmi Note 9 Pro Max है, यहाँ पर आपको भर भर के एड्स भी देखने को मिलेंगे, जो कि आपको Poco X2 में फ़िलहाल तो नहीं मिल रही हैं। तो ये मैं कहूँगा Poco X2 का एक बहुत बड़ा एडवांटेज है एड फ्री यूआई यहाँ पर आपको मिल रहा है। आगे आने वाले टाइम में क्या होता है वो तो नहीं पता, लेकिन फिलहाल यहाँ तो आपको एड्स नहीं मिल रही हैं, जो कि Note 9 Pro Max में दबा के आपको एड्स देखने को मिल जाएंगी। आपको एक एक करके सारी एड्स को डिसेबल करना पड़ेगा। बाकी यूआई दोनों का काफ़ी अच्छा है, कोई लैग वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा दोनों के यूआई में। अब बात करते हैं इनके कैमरा के बारे में। दोनों में आपको मिलता है रियर में quad camera setup. Poco X2 का है sixty four plus eight plus two plus two, Note nine Pro Max का है sixty four plus eight plus five plus two. तो अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको मैक्रो लेंस मिल रहा है फाइव मेगापिक्सल का, जो कि Poco X2 में है टू मेगापिक्सल का। दूसरा आपको मिलता है Redmi Note 9 Pro Max में प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का Samsung G W one sensor के साथ, जो कि आपको मिल रहा है Poco X2 में Sony I M X six eighty six. ये कुछ कैमरा सैंपल्स आप देख सकते हैं। कैमरा मैं कहूँगा डे लाइट में दोनों का बहुत ही क्लोज है, आपको बिल्कुल भी मेजर डिफरेंस यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, लो लाइट में बेटर परफॉर्म करता है Poco X2 का कैमरा Note 9 Pro Max के कंपैरिजन में, लेकिन डे लाइट में दोनों ही ज़बरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं। फ्रंट कैमरा हम देखते हैं तो Redmi Note 9 Pro Max का है 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और Poco X2 में आपको मिलता है फ्रंट में dual selfie camera 20 plus two megapixel. ये दोनों की क्वालिटी आप देख सकते हैं। दोनों का फ्रंट कैमरा ठीक है, बट मुझे थोड़ा बेटर लगा Note 9 Pro Max का फ्रंट कैमरा। यहाँ पर ये फ्रंट कैमरा में डायनेमिक रेंज को अच्छे से हैंडल कर पा रहा है Poco X2 के कंपैरिजन में। खासकर जब आप इसे पोर्ट्रेट शॉट कैप्चर करोगे तब ये बैकग्राउंड को अच्छे से मेंटेन कर पाएगा, जिसमें कई बार फेल हो जाता है Poco X2। तो फ्रंट कैमरा में विनर है Note 9 Pro Max और रियर कैमरा में विनर है Poco X2 because of low light photography को लेकर। अब अगर मैं बात करता हूँ वीडियो के बारे में तो आपको दोनों में ई I S का ऑप्शन मिल जाएगा स्टेबल वीडियोस कैप्चर करने के लिए। लेकिन Poco X2 के पास एडवांटेज है, यहाँ पर आप 4K video capture करते हुए भी ई I S को यूज़ कर सकते हैं। ये ऑप्शन आपको नहीं मिलता Note 9 Pro Max में। यहाँ पर आप फुल एच डी में ई I S को यूज़ कर पाएंगे, 4K में नहीं कर पाएंगे। Poco X2 में एक दिक्कत है जो कि मैंने नोट की है। यहाँ पर क्या होगा, जब आप इंडोर में यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे इसके डिफ़ॉल्ट कैमरा से, तो कलर ये पिक्चर में चेंज ही कर देता है वीडियो में। जैसे कि ये वाइट पास्ता था, इसको बना दिया इसने रेड पास्ता। और यही अगर मैं शूट करता हूँ Note 9 Pro Max से, तो यहाँ पर मुझे नेचुरल कलर्स देखने को मिल रहे हैं। इसका सोल्यूशन है, अगर आप यूज़ करते हैं open camera Poco X2 में, तब आपको ऐसी दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन डिफ़ॉल्ट कैमरा में आपको कलर्स चेंज देखने को मिलेंगे। बाकी दोस्तों, अगर आपने चैनल अब तक नहीं देखा जस्ट यमी, तो इसको देखना मत भूलिएगा। यहाँ पर आपको ज़बरदस्त वाली रेसिपीज़ देखने को मिल जाएंगी। तो इसके जो कलर्स हैं इसको मैं कहूँगा काफ़ी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो Note 9 Pro Max को लो लाइट फोटोग्राफी के लिए इंप्रूवमेंट चाहिए। अगर आप डिटेल में दोनों का कैमरा कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो कुणाल भाई ने कंपैरिजन कर दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो आप चेक कर सकते हैं। हमारा अगला पॉइंट है इसकी कॉल क्वालिटी और स्पीकर क्वालिटी।
देखो ईयरपीस दोनों का काफ़ी सही है, दोनों की कॉल क्वालिटी में कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली। नेटवर्क भी दोनों में प्रॉपर आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन जो लाउड स्पीकर है वो वैसे तो दोनों का अच्छा है, लेकिन मुझे स्लाइटली बेटर लगा Poco X2 का लाउड स्पीकर। यहाँ पर जो ऑडियो है, गाने वगैरह आप सुनेंगे जब, तो खुल के ऑडियो बाहर आएगी, जो कि थोड़ी सी मिसिंग लगी मुझे Note 9 Pro Max में। मैं आपको थोड़ा सा सैंपल सुनाने की कोशिश करता हूँ। पहले मैं एक लाइन प्ले करता हूँ Note 9 Pro Max में।
ਹਾਏ ਨੀ ਹਾਏ ਨਖਰਾ ਤੇਰਾ ਨੀ, ਹਾਈ ਰੇਟਡ ਗੱਭਰੂ ਨੂੰ ਮਾਰੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਨੀ ਹਾਏ ਨਖਰਾ ਤੇਰਾ ਨੀ, ਹਾਈ ਰੇਟਡ ਗੱਭਰੂ ਨੂੰ ਮਾਰੇ।
अब Poco X2।
ਹਾਏ।
अब यहाँ पर क्या होता है कि जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो आपको अच्छे से सुनाई देगा Poco X2 में, तो मुझे स्लाइटली बेटर लगा Poco X2 का लाउड स्पीकर। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, जो कि है इनका फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक। दोनों में आपको मिलता है साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर, और दोनों का ही मुझे ठीक लगा। टैप करते ही फ़ोन आपका अनलॉक हो जाएगा। फेस अनलॉक भी दोनों का ठीक से काम करता है, हल्की सी आपको दिखेगी लॉक स्क्रीन, उसके बाद फ़ोन आपका अनलॉक हो जाएगा। तो कुल मिला के दोस्तों बात ऐसी है, दोनों ही फ़ोन काफ़ी अच्छे हैं। अगर आप दोनों में से कोई भी फ़ोन लोगे तो आपको डिसअपॉइंटमेंट नहीं होने वाली। बट अगर आपको फ्लैगशिप वाला एक्सपीरियंस चाहिए तो आपको जाना पड़ेगा Poco X2 के पास, क्योंकि यहाँ पर डिस्प्ले आपको मिलेगा फ्लैगशिप लेवल का, मतलब 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, HDR10+ का सपोर्ट, और साथ में 500 निट्स की ब्राइटनेस जो कि ज़बरदस्त है। दूसरा जो इसका कैमरा है वो भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे, खासकर लो लाइट में। डे लाइट में तो चलो दोनों ही अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन लो लाइट में आते ही ये फ़ोन काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। और एक रीज़न है इसका MIUI, जहाँ पर आपको एड्स देखने को नहीं मिल रही हैं। एक तो यहाँ पर इंप्रूवमेंट चाहिए इसकी बैटरी को लेकर, दूसरा इंप्रूवमेंट चाहिए इसके कलर्स को लेकर। यहाँ पर जब आप इसको इंडोर वगैरह में यूज़ करेंगे तो कलर्स ये वीडियो में चेंज ही कर देता है। तो ये दो चीज़ें हैं जिसको इंप्रूवमेंट चाहिए। अगर आपकी मेन प्रायोरिटी है बैटरी बैकअप, फिर आपको जाना पड़ेगा Redmi Note 9 Pro Max के साथ। और अगर आप इंडोर में वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तब आपको Note 9 Pro Max में अच्छा एक्सपीरियंस होगा Poco X2 के कंपैरिजन में। कलर्स यहाँ पर आपको नेचुरल देखने को मिलेंगे। अदरवाइज मेरे अकॉर्डिंग हर मामले में विनर निकल के आ रहा है Poco X2। आप बताओ मुझे कमेंट्स में आप इनमें से किस फ़ोन के साथ जाना पसंद करेंगे। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.